नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं YouTube channel remake EDUPath. हम सभी को पता है कि चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस प्रधान शिक्षकों के लिए वैकेंसी आ चुकी है और आज से उसका ऑनलाइन प्रक्रिया आरंभ हो गया है। आज यानी ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस से उस ऑनलाइन प्रक्रिया आरंभ हो गई है। इसमें एक बात आती है कि जो लोग पूर्व में आपको pradhan shikshak के लिए जो विज्ञापन जारी किया गया था, विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार बाईस से, उसके तहत जो लोगों ने अप्लाई कर दिया था वो लोग कैसे registration करेंगे, तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि वो लोग कैसे registration करेंगे। इसका हम आज के वीडियो में लाइव डेमो देखेंगे। क्लियर है? और फॉर्म भरने की प्रक्रिया को हम जानेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि जो लोग पूर्व में वैकेंसी जो आई थी वो विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार बाईस के माध्यम से जो लोग पहले फॉर्म भर चुके थे, registration करा चुके थे, एडमिट कार्ड आ गया था, वो लोग कैसे इस जो नई जो भर्ती आई है उसमें कैसे registration और फॉर्म भरेंगे। तो आइए उसका लाइव डेमो देखते हैं कि और वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम काम करेंगे कि गूगल क्रोम हम लोगों के पास होगा, गूगल क्रोम हम लोग ओपन करेंगे और गूगल क्रोम के एड्रेस बार में जहां वेबसाइट का एड्रेस डाला जाता है उसको एड्रेस बार के यहाँ पे हम लोग आप B P S C Bihar dot N I C dot in website डालेंगे। जब वेबसाइट हम लोग यहाँ डाल के आगे बढ़ेंगे, जब इंटर करेंगे तो जब ये बी पी एस सी का साइट इस तरह की से खुल के हमारे सामने आ जाएगा। क्लियर है? उसके बाद हम क्या करेंगे कि हमारे इस वेबसाइट जब ओपन करने के बाद देखिएगा लेफ्ट साइड में आपको एक आइकन दिखेगा, वो दिखेगा अप्लाई online. जैसे हम अप्लाई online पर क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ नया चीज़ खुल के आ जाएगा। अब देखते हैं क्या खुल के आता है। जैसे ये खुल के आएगा हमारे सामने एक बीच में एक बॉडी में, इस वेबसाइट के बॉडी में एक चीज़ खुल के आ रहा है और वहाँ लिखा हुआ है आपको बीपीएससी online application. फिर यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ हम क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे एक नया पेज हमें खोल के ये दे देगा और यहाँ ये पेज जब खोल के देगा तो हमारे सामने कुछ और भी चीज़ लॉगिन का आपको ये पूरा का पूरा पेज आ जाएगा और इसी लॉगिन के पेज में आपको नीचे की तरफ ऑप्शन आपको दिया होगा और देखिए यही आपको दिया है। अगर इसको एक्सपेंड करते हैं तो यहाँ दिखा है बहुत सारे आपको किसके किसके लिए अप्लाई करना है, वो सारी की सारी बातें आपको यहाँ दी गई है। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ हम देखते हैं चार नंबर पे आपको हेडमास्टर दिया हुआ है और तीन नंबर पे हेड टीचर है। तो हेड टीचर वाला जो है हमारा, हेड टीचर का जो आपको यहाँ यहाँ लिंक दिख रहा है, यह वाला हेड टीचर का है और नीचे वाला ये हेड मास्टर का है। तो तीन वाला जो हेड टीचर का है उसको हम लोग क्या करेंगे, उसके लिंक को क्लिक करेंगे। तो तीन वाले को जैसे क्लिक करेंगे अप्लाई online पे जैसे क्लिक करेंगे हमारे पास एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब यहाँ जब खुल के आएगा तो देखिए यहाँ पे सामने एक चीज़ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है ऑलरेडी फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म। देखिए इसको बड़ा करके अगर देखते हैं, already filled application form for head teacher in primary school under education department. यहाँ कह रहा है कि यहाँ क्लिक कीजिए, यहाँ लिख रहा है क्लिक here. तो हम क्या करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे एक नया पेज हमारे सामने फिर खुल के आ जाएगा और वहाँ आएगा तो वह हमें इससे क्या कहेगा, वह कहेगा कि आप जो registration है पुराना वाला, जो आपने चार दो हज़ार बाईस के रजिस्ट में के विज्ञापन में जो आपने आपको registration नंबर मिला है, उस registration नंबर को आप यहाँ डालिए। और डालने के बाद आपको क्या करना है, हम यहाँ क्लिक करेंगे। जब यहाँ registration नंबर डालेंगे तो यहाँ क्लिक करेंगे। तो आइए देखते हैं registration नंबर डालने के बाद क्या खुलता है। क्लियर है? आइए देखते हैं। जैसे ही जैसे ही आप यहाँ पे अपना registration नंबर डालेंगे और यहाँ आप registration detail, get registration detail करेंगे तो उसके बाद एक पेज नया खुल के आ जाएगा। इस तरह का पेज, इस तरह का पेज आपको खुल के सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ क्या करना है, आपका मोबाइल नंबर यहाँ दिया होगा जिसके चार लास्ट के चार डिजिट आपको दिख रहे होंगे। वहाँ अब उस इस टैब पे क्लिक करेंगे और गेट मोबाइल ओटीपी पे प्रेस करेंगे तो होगा क्या कि एक आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा जिससे आपने registration किया था, जो यहाँ दिया होगा उसके चार नंबर, वहाँ से ओटीपी आप यहाँ प्रेस करेंगे और वेरीफाई ओटीपी कर देंगे। यहाँ टाइप कर देंगे उस ओटीपी को और वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई कीजिएगा तो उसके बाद एक नया पेज खुल के आ जाएगा, आपको नया एक पेज खुल के आ जाएगा जिसमें क्या लिखा होगा, आपका registration नंबर होगा, लॉगिन आईडी लिखा होगा, उसके बाद आपको क्या लिखा होगा, वहाँ आपको पासवर्ड आपको लिखा होगा। अब इस नए लॉगिन आईडी और नए पासवर्ड से आपको क्या करना है, आपको वेबसाइट पे जाके वहाँ लॉगिन और क्या करना है, पासवर्ड डाल के आप वहाँ फॉर्म भरेंगे। तो registration में आपका डिटेल यहाँ आ जाएगा और वहाँ केवल आपको अपने फॉर्म को फिल से कर देना है। जैसे आप वहाँ लॉगिन करेंगे, आपके लॉगिन पेज पे क्या करेगा, registration दिखाएगा और कहेगा कि आप क्या लॉगिन कीजिए और फॉर्म फिल कीजिए। क्लियर है? आइए भी उसको देख लेते हैं।
जो आपको registration के बाद जो आपको लॉगिन और पासवर्ड मिला होगा उसको आप लॉगिन आईडी यहाँ डालेंगे, पासवर्ड यहाँ डालेंगे, आपको ये कैप्सा यहाँ डालेंगे और यहाँ से लॉगिन कर जाएंगे। जैसे लॉगिन करेंगे आपका डैशबोर्ड और registration में आपने सारी जितने भी डिटेल डाली हैं वो खुल के आ जाएगा। मैं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं उसको नहीं कर पा रहा हूँ, नहीं तो बहुत सारी चीज़ें पब्लिक हो जाएंगी, ये अच्छी बात है नहीं। तो आप यहाँ से करके आपके डैशबोर्ड पे जो भी registration में आपने सारी चीज़ें डाली हैं वो वहाँ आ जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ लेफ्ट साइड में, यहाँ नीचे लेफ्ट साइड में आपको फॉर्म फिलअप के लिए टैब देगा। आप उस फॉर्म फिलअप टैब को आप क्लिक कीजिएगा और फॉर्म को फिर से दोबारा भर दीजिएगा। केवल registration आपको नहीं करना पड़ेगा जिन्होंने पूर्व में किया हुआ है। यही online की पूरी प्रक्रिया है। क्लियर है? चलिए, आशा है आपको इससे लाभ होगा और आप इससे लाभान्वित होंगे और registration करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो लोग भी नए हैं उसके लिए registration के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, वो ज़रूर आप उसे देख लेंगे। फॉर्म भरने के लिए भी वीडियो पूरा मैं एक अलग वीडियो उसका बना दूंगा, क्योंकि एक वीडियो में बहुत सारी चीज़ें नहीं डाली जा सकती हैं, लंबा हो जाएगा। हर किसी की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट होती है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा और आप इसे लाभान्वित होंगे। Thank you so much. अपना ध्यान रखें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपके काम की है और आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ सुझाव है तो कमेंट कीजिए। आप अपना ध्यान रखें। Thank you so much. जय हिंद।